इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Intimacy Plus 2 Tablet गर्भनिरोधक यानी कि गर्भावस्था को रोकने के लिए और अनियमित माहवारी के इलाज में इस्तेमाल की जाने वाली दो दवाओं का मिश्रण है। यह शुक्राणु द्वारा अंडे रिलीज करने और उसके निषेचन को रोकने में मदद करता है। यह ओवेरियन कैंसर के खतरे को कम करने में भी मदद कर सकता है। Intimacy Plus 2 Tablet को भोजन के साथ या इसके बिना लिया जा सकता है, लेकिन इसका अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे एक नियत समय पर लें। इसे आपके डॉक्टर की सलाह के अनुसार लिया जाना चाहिए। आपको अपने पीरियड के पहले दिन गोली लेनी होगी और इसे पूरे एक महीने तक लेते रहना चाहिए। पैक खत्म हो जाने के बाद नए से शुरू करें। अगर खुराक लेने के चार घंटों के भीतर उल्टी हो जाती है तो दूसरी गोली लें। यदि आपकी खुराक छूट गई है और आपको खुराक लेने में 12 घंटे की देरी हो रही है तो दो दिनों तक इंटरकोर्स के दौरान कॉन्डोम का इस्तेमाल करें। मिचली आना, सिर दर्द, स्तन में दर्द और वजन बढ़ना इस दवा के कुछ आम साइड इफ़ेक्ट हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। उन्हें कम करने या रोकने के तरीके हो सकते हैं। मासिक पीरियड या मिस्ड पीरियड के बीच आपको स्पॉटिंग या रक्तस्राव का अनुभव हो सकता है। अगर यह अक्सर या लंबे समय तक बना रहता है तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें। अगर आपको अपने अंगों में सूजन और दर्द, सांस लेने में तकलीफ, सीने में दर्द जैसे लक्षण दिखाई दे तो अपने डॉक्टर को बताएं, क्योंकि यह रक्त के थक्के का संकेत हो सकता है। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आप धूम्रपान करते हैं और 35 से अधिक हैं, या यदि आपको कभी हार्ट अटैक पड़ा है या गर्भाशय, गर्भाशय ग्रीवा या वजाइना का कैंसर है। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। अगर आप पहले से ही गर्भवती हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो यह दवा न लें। इलाज के दौरान आपसे ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल और ब्लड शुगर के स्तर की नियमित जांच कराने के लिए कहा जा सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।